हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel CompetitiveFunda पर। तो दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो बनाने जा रहा हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस दरोगा भर्ती 2021 के बारे में। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण किताबों के बारे में बताऊँगा जो कि आने वाली दरोगा भर्ती के एग्ज़ाम के लिए उपयुक्त होंगी और जिनको पढ़ने के बाद आप जो है उसमें सिलेक्शन पा सकते हैं। तो इन महत्वपूर्ण Books के बारे में दोस्तों मैंने बहुत ही ज़्यादा देखा और बहुत सारी Books को पढ़ा, उसके बाद मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग मुझको कमेंट कर रहे थे कि सर आप महत्वपूर्ण जो कौन-कौन सी Books हो सकती हैं दरोगा भर्ती के लिए, उनके बारे में वीडियो बनाइए और हमें ज़रूर बताइएगा। तो बहुत टाइम के बाद मैं इस वीडियो को बनाने जा रहा हूं, तो प्लीज़ अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएगा कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और हमारे चैनल से ज़रूर जुड़िएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करिएगा। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सी Books हैं जिनको पढ़कर आप दरोगा भर्ती 2021 में सिलेक्शन पा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में कि एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है, कौन कितने मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। तो आप देखिए 400 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है और जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं और जिसमें 160 क्वेश्चन होते हैं और हर एक क्वेश्चन 2.5 मार्क्स का होता है, यानी 2.5 नंबर का एक क्वेश्चन होता है। 160 जो है क्वेश्चन आते हैं जिनमें 400 मार्क्स का पूरा पेपर होता है, 2 घंटे का पेपर रहता है, 120 मिनट, और इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती। और ये जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आता है, यानी आपका जो पैटर्न ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और वो जो है इंग्लिश में भी ओपन होगा और हिंदी में भी। तो आप जिस भी जिस लैंग्वेज में आप को जो है आसानी हो हल करने में तो आप उसके ज़रिए इसको कर सकते हैं। तो ये नहीं है कि हिंदी मीडियम वाले ही करेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले भी इसको दे सकते हैं क्योंकि इसमें, लेकिन आपका जो हिंदी का सेक्शन होगा वो आपको हिंदी में ही मिलेगा, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम पैटर्न है, 4 सेक्शन रहते हैं, 400 मार्क्स का पेपर होता है और 160 क्वेश्चन होते हैं, हर एक सेक्शन में 40-40 क्वेश्चन होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं 4 सेक्शन कौन-कौन से होते हैं। तो पहला सेक्शन होता है जनरल हिंदी का, जिसमें कि 40 क्वेश्चन आते हैं और 100 मार्क्स के होते हैं, यानी एक एक क्वेश्चन जो है 2.5 मार्क्स का होता है। और अगर हम बात करें दूसरा सेक्शन रहता है हमारा लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन और जनरल नॉलेज का, तो जिसमें कि अगर लॉ कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो 24 क्वेश्चन रहते हैं और जनरल नॉलेज के 16 क्वेश्चन रहते हैं। तो इस तरह से टोटल क्वेश्चन जो हो जाते हैं 40 होते हैं और जो है 100 मार्क्स के होते हैं। अगला थर्ड पार्ट होता है न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी का, जो कि हमारा मैथ का कह सकते हैं। तो इसमें 40 क्वेश्चन होते हैं हमारे और जो है 2.5 का पर क्वेश्चन होता है और 100 मार्क्स का पूरा सेक्शन होता है। इसी तरह से अगर हम बात करें mental aptitude test, intelligence test और टेस्ट ऑफ रीजनिंग, अगर रीजनिंग के पार्ट को ही हम बात करें तो ये 40 क्वेश्चन रहते हैं, इनमें भी हर एक क्वेश्चन 2.5 मार्क्स का होता है और ओवरऑल 100 मार्क्स का सेक्शन रहता है। तो इस तरह से 100, 100 और 100 और 100 यानी 400 का पूरा ओवरऑल ग्रांड टोटल होता है। और सबसे बड़ी बात इसमें क्या होती थी, लास्ट टाइम की अगर हम बात करें तो हर एक सेक्शन में आपको 50% लाना अनिवार्य था, क्योंकि हर एक सेक्शन में आपको 50 नंबर लाना अनिवार्य था, ठीक है। तो लेकिन अब इस बार 35% की बात चल रही है, तो जैसा भी नोटिफिकेशन आएगा उसमें आपको क्लियर हो जाएगा, यानी हर एक सेक्शन में आपको 35 मार्क्स लाना कंपलसरी है। उसके बाद आपका ओवरऑल जो ग्रांड टोटल आएगा उसके आधार पे आपकी मेरिट बनेगी, यानी 35 अगर ईच सेक्शन ले आएंगे आप और मेरिट के आधार पे आपको सिलेक्ट करके जो आगे, आगे का प्रोसेस होगा, जैसे DBPST होता है यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद रनिंग होती है, फिर मेडिकल और फिर फाइनल मेरिट लगने के बाद मेडिकल वगैरह होता है। तो ये सारी प्रक्रियाओं में आप आगे जा पाएंगे, लेकिन आपको इसके लिए हर एक सेक्शन में क्वालिफाई करना ज़रूरी होगा, जो कि 35 मार्क्स रहने वाला है, यानी 35 नंबर आपको हर एक सेक्शन में कंपलसरी है। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि किसी सेक्शन को बहुत ज़्यादा पढ़ लेते हैं और दूसरे को कम पढ़ते हैं, तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप 35 मार्क्स नहीं लाते हैं तो। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कौन-कौन सी Books हैं और जिनको पढ़कर आप जो है दरोगा भर्ती के एग्ज़ाम को आसानी से दे पाएंगे और उसको उसमें सिलेक्शन पा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सामान्य हिंदी के सेक्शन की कि सामान्य हिंदी के लिए आपको कौन-कौन सी Books की ज़रूरत होगी। तो देखिए ये बुक आप देख रहे होंगे आधुनिक हिन्दी व्याकरण और रचना, ये डॉक्टर वासुदेव नंदन प्रसाद की बुक है और ये बहुत ही अच्छी बुक है और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको कर, परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। और अगली बुक की अगर हम बात करें तो ये है सामान्य हिंदी लूसेंट सॉरी अरिहंत की बुक है और ये मोस्टली सभी लोगों पर होगी। अगर ये नहीं है तो इसको भी परचेज़ करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना पड़ेगा, वहाँ पर आपको जो लिंक दिया है उसके ज़रिए इस बुक को आप खरीद सकते हैं। और तीसरी बुक है दोस्तों लूसेंट की संपूर्ण हिंदी व्याकरण और रचना, ये डॉक्टर अरविंद कुमार की है और ये भी बुक अच्छी है, तो अगर आपके पास ये बुक नहीं है तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। तो इस तरह से मैं आपको बता दूं ये तीन बुक हो गई, सामान्य हिंदी की अरिहंत की और लूसेंट की और ये डॉक्टर वासुदेव नंदन प्रसाद की। तो ये तीन बुक में से अगर आपके पास हिंदी की कोई भी एक बुक है तो शायद आपको कोई ज़रूरत नहीं है दूसरी बुक लेने की, लेकिन अगर आपके पास एक भी बुक नहीं है तो आप इनमें से जो है एक बुक एटलीस्ट आपके पास होनी चाहिए। ये तीनों ही बुक बहुत बढ़िया हैं, आपको दरोगा की जो भर्ती है उसमें जो सामान्य हिंदी पूछी जाती है उसके लिए काफ़ी सही है। ये बुक अगर आप पढ़ लेते हैं तो इनसे आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस हो जाएंगे। और अगली अगर हम बात करें, ये दोस्तों आता है यूथ कंपटीशन टाइम्स की, और इसमें क्या है दोस्तों, इसमें अध्ययनवार सॉल्व पेपर्स हैं, मतलब जो प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन आए थे उनको इन्होंने इसमें दिया है। तो ये इसलिए अच्छी हो जाती है क्योंकि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पता चल जाएंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे। तो ये बुक भी आपके पास होनी चाहिए और इसको ख़रीदने के लिए भी आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ पे दिए हुए लिंक के ज़रिए इसको ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। तो अगली बात करते हैं सामान्य ज्ञान की बात। तो सामान्य ज्ञान के लिए कौन-कौन सी Books महत्वपूर्ण है? तो सामान्य ज्ञान के लिए सबसे बड़ी बुक है लूसेंट, जो कि मोस्टली सभी के पास होगी, और ये सामान्य ज्ञान के लिए बुक आप ज़रूर खरीदेगा और इसको पढ़िएगा। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस इससे भी आपको एग्जाम में मिल जाएंगे, और अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इसको भी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर ख़रीद सकते हैं। तो और इसके बाद अगली बुक है दोस्तों, ये यूपीएसआई स्पेशल की बुक है, यूथ कंपटीशन टाइम्स की। और इसमें दोस्तों क्या है, सामान्य ज्ञान और संविधान यानी दोनों ही पोर्शन मिल जाते हैं, और इस पर काफ़ी कुछ जो है यूपीएसआई से रिलेटेड मटेरियल है जो आपको मददगार साबित होगा जो है जीके के पोर्शन में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने में। और अगला अगर हम यूपी जीके की बात करें, क्योंकि जो कि एग्जाम में यूपी स्पेशल के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, तो इसमें क्या है, आपको यूपी के लिए जो घटना चक्र की उत्तर प्रदेश तथ्यसार आती है, हर वर्ष की अलग-अलग नई आती है, तो आप उसको लेटेस्ट खरीद सकते हैं। और 2021 की आप खरीद सकते हैं, और इससे जो है बहुत सारे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। इसके लिए ख़रीदने के लिए आप हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ से इन सभी Books का लिंक आपको मिल जाएगा। अगली हम बात करते हैं मूल विधि के बारे में कि जो मूल विधि का पोर्शन आता है लॉ, उसमें आपको क्या करना है, उसके लिए कौन सी Books होनी चाहिए। तो इसके लिए दोस्तों एक अरिहंत की बुक आती है, मूल विधि एवं संविधान, इसमें संविधान भी रहता है, मूल विधि भी रहती है, और ये स्पेशली यूपीएसआई के लिए ही बनाई गई है, तो इसको आप खरीद सकते हैं। और अगली बुक की अगर हम बात करें तो ये घटना चक्र की रहती है, इसमें भी मूल विधि और संविधान होता है, और ये भी यूपीएसआई के लिए है, और इसमें आप इसको भी जो है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से खरीद सकते हैं। और अगली बुक है दोस्तों यूथ कंपटीशन की, जैसा कि पिछली हिंदी की बुक मैंने आपको सॉल्व पेपर की बताई थी, तो एक ये मूल विधि संविधान और जीके के लिए ये पूरा एक सेक्शन है। इस सेकंड सेक्शन के लिए ये पूरी बुक है और यूथ कंपटीशन के द्वारा बनाई गई है। इसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स सॉरी क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। पिछले यूपीएसआई की जो भी भर्ती हुई थी और 2011 में भर्ती हुई थी, और जितने भी पुलिस से संबंधित भर्तियां हुई हैं उसमें जो एग्ज़ाम में इस तरह के क्वेश्चन जो भी पूछे गए हैं वो इस बुक में आपको मिल जाएंगे। तो इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको ये पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस बुक को भी खरीदने के लिए आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं। अगला बुक है भारतीय संविधान। तो दोस्तों संविधान के लिए आपने अभी बहुत सारी Books देखी, उसमें भी संविधान का पोर्शन था। अगर आप बहुत थोड़ा एडवांस लेवल का पढ़ना चाहते हैं तो यूथ कंपटीशन टाइम्स की तरफ से ये I S P C S के लिए एक बुक होती है। और इसमें क्या है दोस्तों, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं I S P C S से रिलेटेड। होता क्या है दोस्तों, कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहते हैं जो बहुत एडवांस लेवल के आ जाते हैं, तो उनके लिए आप इसको बुक को परचेज कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। और वरना आपको संविधान की अगर हम बात करें तो पिछली जो लूसेंट की बुक बताई थी और जो घटना चक्र और हमारे पास अरिहंत की बुक बताई थी उसमें भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप एडवांस पढ़ना चाहते हो तो इस बुक को भी खरीद सकते हैं और इस बुक को खरीदने के लिए भी आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक मिल जाएगा। अगला है संख्यात्मक योग्यता यानी न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो मैथ की, तो इसमें हम बात करते हैं, ये बुक आप देख रहे होंगे ज़्यादातर लोगों के पास ऑलरेडी होगी। ये है दोस्तों आर एस अग्रवाल की बुक है और ये हिंदी संस्करण है और इसको आप खरीद लीजिएगा। इसमें आपको मोस्टली सभी टॉपिक मिल जाएंगे। तो इसमें आपको करना क्या है, आपको सिलेबस लेना है। सिलेबस के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप वो देख लीजिएगा। सिलेबस लेना है, सिलेबस में जो भी टॉपिक एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी टॉपिक को इसमें मार्क करना है और सिर्फ उन्हीं टॉपिक के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको बार बार रिवाइज़ करना है। एक बार नहीं, तीन बार नहीं, मतलब जितनी बार मैक्सिमम बार आप इसको रिवाइज़ कर सकते हैं और उतना ही बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए, क्योंकि एग्ज़ाम में जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस तरह के क्वेश्चंस आपको इस बुक में मिल जाएंगे। अगर आप इंग्लिश में इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इंग्लिश की भी बुक है ये, और ये आर एस अग्रवाल की है, इसको भी आप खरीद सकते हैं। इंग्लिश के अगर आप अंग्रेजी में पेपर अटैम्प्ट करेंगे तो आपके लिए ये बुक मददगार होगी और इसको भी आप खरीद सकते हैं। अगली बुक है दोस्तों सॉल्व पेपर, जो कि प्रीवियस ईयर के हैं और ये भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर क्वेश्चंस किस तरह के पूछे गए थे उन सभी के बारे में जानकारी हमें होनी चाहिए। तो यूथ कंपटीशन टाइम्स की ये बुक है और यूपीएसआई के लिए बनाई गई है। इसमें पुराने यूपीएसआई के जो क्वेश्चंस हैं वो दिए गए हैं, तो इसको भी आप खरीद सकते हैं। इसके बाद अगला हम बात करें रीजनिंग पोर्शन की, और इसमें क्या है दोस्तों, इसमें जो बुक दी हुई है, अगर इसमें हम अरिहंत की बात करें, मास्टर रीजनिंग आती है, ये वर्बल, नॉन वर्बल और एनालिटिकल। तो इसमें क्या है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। इसमें जिस तरह की रीजनिंग आप अगर इससे तैयारी करेंगे, लेकिन आपको करना यह है कि आपको सिलेबस लेना है। सिलेबस में जिस तरह के टॉपिक मतलब हमें दिए गए हैं, जो हमारा सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग पढ़ना है, क्योंकि ये एक जो है स्टैंडर्ड बुक है और ये लगभग सभी एग्ज़ाम के लिए होती है। तो इसमें से हमें टॉपिक छांटने पड़ेंगे कि हमारे लिए कौन-कौन से ज़रूरी है। तो उसके लिए आप हमारे जो है पिछले वीडियो को देख लीजिएगा, जिसमें हमने जो है सिलेबस के बारे में भी बताया हुआ है। तो सिलेबस को देखकर इस बुक से आप मार्क करके पढ़ सकते हैं। अगली बुक है दोस्तों इंग्लिश मीडियम वालों के लिए, अगर वो इंग्लिश में तैयारी कर रहे हैं तो इंग्लिश के लिए आपको एस चंद आर एस अग्रवाल की आती है, वर्बल नॉन वर्बल और रीजनिंग की बुक आती है और इसको आप परचेज़ कर सकते हैं। और इसके लिए भी आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ आपको लिंक दे रखा है, वहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। अगली बुक है दोस्तों सॉल्व पेपर की, जो कि प्रीवियस ईयर के हैं। और फोर्थ पोर्शन जो हमारा पार्ट होता है मानसिक अभिरुचि और बुद्धिलब्धि परीक्षण और तार्किक परीक्षण, तो उसके सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो हैं इस बुक के अंदर हैं और जो कि आपको जानना ज़रूरी है कि एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इन सभी बुक को आप जो है ख़रीदना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के ज़रिए ख़रीद भी सकते हैं, वहाँ से आपको बहुत ही कम दाम में ये बुक उपलब्ध हो जाएंगी। और अगर लास्ट में हम बात करें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर की, क्योंकि दोस्तों अगर आप पूरी तरह से तैयारी कर लेंगे और इन सारी Books को आप जब पढ़ेंगे तो उसके बाद प्रैक्टिस के लिए ज़रूरी है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखे जाए कि प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन कैसे पूछे गए थे, किस तरह के पेपर आते थे, उनके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए और कुछ प्रैक्टिस सेट हमें करने चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के लिए आपको ये यूथ कंपटीशन टाइम्स की ही एक बुक आती है जिसमें सॉल्व पेपर्स दे रखे हैं। पिछले जितने भी एग्ज़ाम हुए थे, यूपीएसआई की अगर हम बात करें 2016 की जो भर्ती थी उसके सारे पेपर इस बुक में अवेलेबल हैं। 2011 की भर्ती के भी अवेलेबल हैं। जितने भी मृतक आश्रित वाले भर्ती होती है मतलब यूपीएसआई की, उसके पेपर्स अवेलेबल है। मोस्ट इसमें जो है 38 क्वेश्चन पेपर्स अवेलेबल हैं और ये बुक बहुत ही उपयोगी साबित होगी आपको, क्योंकि इस इन पेपर्स को करने के बाद आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको किस लेवल की तैयारी करनी है और आपको कितना किस तरह से पढ़ना है। तो ये बुक ज़रूर परचेज करिएगा और इसका लिंक भी आपको हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप इसको आसानी से कम दाम में ख़रीद सकते हैं। और अगला ये सब करने के बाद आपको एक प्रैक्टिस करने के लिए भी ज़रूरी है। तो प्रैक्टिस करने के लिए यूपीएसआई स्पेशल की यूथ कंपटीशन टाइम की तरफ से बुक आती है, प्रैक्टिस बुक। इसमें चारों सेक्शन के जो है प्रैक्टिस सेट दिए हुए हैं, तो उनको आप सॉल्व करिएगा और उनसे अपनी प्रैक्टिस करिएगा कि आप किस तरह की तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। अगर आप सब कुछ पढ़ लेते हैं उसके बाद आपको प्रैक्टिस ही करनी है। अगर आप प्रैक्टिस जितनी अच्छी कर लेंगे तो आप सिलेक्शन के उतने ही ज़्यादा नज़दीक होंगे। तो दोस्तों इन सभी किताबों को अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो इनके लिंक मैंने आपको बताया था कि हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहाँ से आप इनको ज़रूर ख़रीदिएगा और वहाँ से आपको इजीली और बहुत ही कम दाम में ये बुक उपलब्ध हो जाएंगी, वरना आप अपने नज़दीकी स्टोर से भी जाकर इनको ख़रीद सकते हैं अगर आपको वहाँ पर जो है कम दाम में उपलब्ध हो जाएँ तो। तो इन सभी वीडियोज़ को आप खरीद सकते हैं। इसके बाद अगर आप हमारे फेसबुक और टेलीग्राम पर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो अवश्य जुड़िएगा, क्योंकि वहाँ पर मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे कुछ स्टडी नोट्स वगैरह उपलब्ध कराता रहता हूँ। तो उनका, उनके लिए आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर दिए हुए लिंक से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सकें। अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर लिए, जिससे कि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।